Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 12th की जो आपकी kaleidoscope बुक का Chapter 2 है eveline, उसका पार्ट नंबर 2। अगर आपने मेरे पार्ट 1 का explanation नहीं देखा है तो जल्दी से जाके देख के आइए ताकि आप कनेक्ट कर पाएँ पार्ट 2 से। And now let's begin with the explanation of chapter part 2। She was about to explore another life with Frank. तो शी कौन है यहाँ पे? यहाँ बात हो रही है eveline नाम की लड़की की, जो भागना चाहती थी अपने घर से अपने मेहनत की वजह से, जिसके घर पे बहुत मेहनत का काम था। बट अब उसको जब जिस दिन भागने का दिन आया है, उसको भागना नहीं है। क्यों? क्योंकि अब उसको अपनी फैमिली छोड़ने की उसको उसकी इच्छा नहीं हो रही। तो वो क्या करना चाहती थी फ्रैंक के साथ भाग के? She was about to explore another life with Frank. Frank नाम का जो लड़का था उसको एक्सप्लोर करना था, एक नई दुनिया जीनी थी उसके साथ उसकी वाइफ बन के। Frank was very kind, manly, open hearted. तो फ्रैंक कैसा था? बहुत काइंड, बहुत अच्छा लड़का था, मैनली यानी अच्छी फिजिक थी उसकी, और ओपन हार्टेड यानी खुले दिल का इंसान था। She was to go away with him by the night boat to be his wife and to live with him in Buenos Aires, Buenos Aires where he had a home waiting for her. तो आज रात की नाइट बोट मतलब सी के रास्ते से वो लोग जाने वाले थे कहाँ पर? ब्यूनोस एरीज। ब्यूनोस एरीज क्या है? ये कैपिटल सिटी है अर्जेंटीना की। ये वही जगह है जहाँ से फ्रैंक आया था। वो खुद एक सेलर था, तो इसलिए ये लोग बोट के थ्रू जा रहे थे। क्यों? क्योंकि वो वहाँ इसलिए भागना चाहती थी क्योंकि उस eveline को लगता था वहाँ मेरे लिए एक नई ज़िंदगी मेरा इंतज़ार कर रही है, जहाँ मैं किसकी वाइफ बन के रहूँगी, मैं फ्रैंक की वाइफ बन के रहूँ, रहूँ, रखूँ, रहूँगी। How well she remembered the first time she had seen him. He was lodging in a house on the main road where she used to live. Lodging का मतलब स्टेइंग, रहना। तो अब उसी खिड़की पे बैठे हुए, जहाँ हमने पार्ट 1 स्टार्ट किया था कि खिड़की पे बैठ के वो पूरी चीज़ें सोचती है, रिकॉल करती है, तो वहीं सोचते सोचते उसे ये भी याद आ रहा है कि कैसे मैं पहली बार मैंने उसको देखा था फ्रैंक को, वो कहाँ रहा, रह रहा था, जहाँ ये रहती है खुद, वहीं उसके पास में मेन रोड पे जो घर था वहाँ पे ये रहने आया था अर्जेंटीना से, क्योंकि ये खुद तो डबलिन में रहती है, यहाँ का तो है नहीं फ्रैंक। तो ये आया था कुछ दिनों के लिए यहाँ डबलिन में रहने, तो वहाँ इसने पहली बार उसको देखा था। It seemed a few weeks ago, ऐसा लगता है जैसे कुछ हफ्तों के पहले की बात है, लेकिन मैं तो काफ़ी टाइम से फ्रैंक को जानती हूँ। He was standing at the gate, his peaked cap pushed back on his head and his hair tumbled forward over a face of bronze. तो इसको याद आता है कि पहली बार कैसा दिख रहा था कि वो खड़ा हुआ था अपने घर के गेट के बाहर, और जो उसकी पीक्ड कैप है, यानी इस तरीके की जो सेलर्स की कैप है, वो पीछे की तरफ ऐसे शिफ्ट करी हुई थी, और जिसके आगे के बाल थे वो टम्बल होके इसके चेहरे पे इस तरीके से लहरा रहे थे। उसके फेस ऑफ ब्रॉन्ज पे, यानी बहुत गोरा फेस था इसका।
किसका? फ्रैंक का। Then they had come to know each other, और तब से एक दूसरे को इन लोगों ने जानना स्टार्ट किया। He used to meet her outside the stores every evening and see her home. वो इसको स्टोर पर भी मिलने आता था eveline को हर शाम में, और घर पे छोड़, घर तक छोड़ने भी आता था। सी हर होम यानी घर तक उसको ड्रॉप करने आता था। He took her to see the Bohemian Girl and she felt elated as she sat in an unaccustomed part of the theatre with him. Elated का मतलब क्या होता है? वेरी हैप्पी, बहुत खुश। और अनअकस्टम्ड का मतलब क्या होता है? स्पेशल, कोई चीज़ स्पेशल। तो बताते हैं ऑथर की फ्रैंक eveline को बोहेमियन गर्ल नाम का एक ओपेरा शो, एक सिंगिंग का शो भी दिखाने ले गया था, और कैसे eveline को बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी उसके साथ उस सीट पर बैठने के लिए, क्योंकि वो थिएटर के उस पार्ट पे, उस सीट पे बैठी थी जो बहुत स्पेशल सीट होती है जहाँ सबको बैठने का चांस नहीं मिलता, पर वहाँ पे eveline और फ्रैंक को बैठने का चांस मिला, तो वो बहुत खुश हुई थिएटर में उस जगह पर बैठने का। तो ये सारी चीज़ें फ्रैंक के साथ भी वो पूरी क्या कर रही है, रिकॉल कर रही है। He was awfully fond of music and sang a little. और फ्रैंक बहुत बुरी तरीके से म्यूज़िक का शौकीन आदमी था और थोड़ा बहुत गाना भी गाता था। People knew that they were courting and when he sang about the lass that loves a sailor, she always felt pleasantly confused. अब धीरे धीरे क्योंकि ये लोग घूमते थे, ओपेरा शो देखने जा रहे हैं, स्टोर के बाहर ये इससे मिल रहा है, तो लोगों को पता चलने लगा कि ये दोनों कोर्टिंग कर रहे हैं, यानी ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। ओके, और फ्रैंक क्या करता था, क्योंकि खुद सेलर था, तो वो क्या करता था, हमेशा ऐसा गाना गाता था eveline के सामने बैठ के कि एक लैस हुआ करती थी, यानी एक यंग गर्ल होती थी जो किसको लव करती थी, एक सेलर को लव करती थी, और इस तरीके के वो गाने गाता था। तो वो थोड़ी कंफ्यूज हो जाती थी इस तरीके से, और उसको अच्छा भी लगता था क्योंकि उसको पता है कि हमारी बात कर रहे हैं कि एक लड़की को एक सेलर से प्यार है, है ना। He used to call her Poppins out of fun, और फ्रैंक प्यार से मजाक में eveline को पॉपिंस भी कहता था। First of all it had been an excitement for her to have a fellow and then she had begun to like him. तो ये चीज़ बहुत एक्साइटमेंट की और बहुत, अ, एक टीनेजर होने के नाते उसके लिए बहुत हैप्पीनेस की बात थी कि उसको एक फेलो यानी एक लड़का मिला है और अब वो उसको लाइक करने लगी है, पसंद करती है। He had tales of distant countries, क्योंकि वो एक सेलर था तो उसके पास बहुत सारी टेल्स यानी बहुत सारी इमेजिनेटिव स्टोरीज एंड कहानियाँ होती थी अलग-अलग कंट्रीज़ के बारे में जहाँ उसने कभी ट्रैवल किया हुआ है। तो ये सारी कहानियाँ बैठ के, घंटों बैठ के eveline को भी सुनाता था और eveline को बहुत अच्छा लगता था।
He had started as a deck boy at a pound a month on a ship of the Allan Line going out to Canada. उसने ये भी बताया eveline को कि उसने अपना करियर एक डेक बॉय की तरह स्टार्ट किया, यानी जो छोटे मोटे काम करता है शिप पे, और उसको एक महीने का एक पाउंड रुपीज़, एक रुपीज़ नहीं सॉरी, एक पाउंड करेंसी उसको सैलरी मिलती थी। और किस शिप पर वो डेक बॉय था? एलन लाइन नाम की शिप पे वो डेक बॉय था जो कि कनाडा में ट्रैवल करती है। He told her the names of the ships he had been on and the names of the different services. उसने उन सारी अलग-अलग शिप्स के नाम बताए eveline को जिस पे उसने काम किया है, और उन सारी जगहों के नाम बताए जहां उसने आज तक ट्रैवल किया है। He had sailed through the Straits of Magellan and he had told her stories of the terrible Patagonians. तो उसने Straits of Magellan में भी ट्रैवल किया और ये बात उसने eveline को बताई। अब Straits of Magellan क्या है? A sea route which connects the passage between Atlantic and Pacific Oceans. एक सी रूट, एक रास्ता है जो अटलांटिक ओशन और पैसिफिक ओशन को कनेक्ट करता है। उस पूरे रास्ते को स्ट्रेट्स ऑफ मैगेलन कहते हो। ये पैसिफिक ओशन है, ये अटलांटिक ओशन है, और ये रास्ता जो है इन दोनों ओशंस को कनेक्ट कर रहा है। तो इस पूरे रास्ते का नाम है, रूट का नाम है स्ट्रेट्स ऑफ मैगेलन। तो ये चीज़ भी फ्रैंक ने eveline को बताई कि मैंने इन रास्तों पर भी ट्रैवल किया है, और टेरिबल यानी भयानक पैटागोनियंस की जो स्टोरीज थी वो सब भी फ्रैंक ने eveline को बताई। अब भयानक पैटागोनियंस कौन थे? Natives of South America who were very dangerous. South America में एंशिएंट टाइम में रहने वाले नेटिव्स यानी वहाँ के रहवासी जो कि बहुत ज़्यादा डेंजरस और भयानक दिखने वाले बड़ी बड़ी हाइट के होते थे, तो उन सब की कहानियाँ भी फ्रैंक ने eveline को बताई। यानी इन दोनों का इतना डीप कनेक्शन हो गया था, इतनी बातें दोनों के बीच में हो रही थी। He had fallen on his feet in Buenos Aires, he said, and had over and had come over to the old country just for a holiday. Of course, her father had found out the affair and had forbidden her to leave anything to say to him. To have, okay. तो वो एक सेलर है, इतना ट्रैवल करता है, ब्यूनोस एरेस अर्जेंटीना की कैपिटल में रहने वाला एक लड़का है। तो वो यहाँ क्यों आया है डबलिन में, आयरलैंड में जहाँ पे eveline रहती है? तो उसने बताया कि मैं इसलिए आया हूँ क्योंकि मेरे ना पैर में ब्यूनोस एरीज में जब मैं था तो चोट लग गई थी, मैं गिर गया था, इसलिए मैं यहाँ पे हॉलीडे पे आया हूँ और फ़न करने आया हूँ, थोड़े दिन आराम करने हूँ। तो इस वजह से वो eveline से यहाँ पे मिल गया। और फिर ऑफकोर्स बाद में ये पूरी बात जो है इनके अफेयर के बारे में eveline के फादर को पता चल गई, जिसकी वजह से उन्होंने उसको फॉरबिडन कर दिया, यानी not allow कर दिया कि तुम्हें अलाउड नहीं है, परमिशन नहीं है कि तुम इस लड़के से मिलो और बात करो। और क्या बोला eveline के फादर में?
I know these sailor chaps, he said. One day he had quarrelled with Frank and after that she had to meet her lover secretly. Chaps का मतलब क्या होता है? बॉयज़, छिछोरे लड़के। तो उसके फादर बोलते हैं मैं इन सेलर चैप्स को बहुत अच्छे से जानता हूँ कि कैसे लोग लड़कियों को फंसा देते हैं अपने प्यार के जाल में ऑन ऑल these things. और उस दिन के बाद से eveline को फ्रैंक से सीक्रेटली चुपचाप मिलना पड़ा क्योंकि इसके फादर ने eveline से क्वारल कर ली थी, यानी बहुत ज़्यादा फ्रैंक से फाइट, लड़ाई कर दी थी। तो फिर उसके बाद ये दोनों चुपके से मिलने लगे। The evening deepened in the avenue. अब वो सुबह से उस विंडो पे बैठी हुई थी और अब शाम डीप हो गई, यानी अब बहुत शाम के बाद अब रात होने का समय आ गया। एवेन्यू यानी सड़क पे भी अब अंधेरा छा रहा था, वो ये सब चीज़ें सोच रही थी वहाँ बैठ के। The white of two letters in her lap grew indistinct. अब उसकी गोद में दो वाइट कलर के लेटर्स रखे थे जो कि इनडिस्टिंक्ट हो गए, यानी not clear, blurred. उसने ये दो लेटर्स अपने एक फादर के लिए और अपने भाई हैरी के लिए रखे थे कि उसको बताने के लिए कि मैं जा रही हूँ यहाँ से। और अब वो जैसे उसको ब्लर दिखने लगे कि यार ये मैंने क्या लिख दिया, मैं दूँ कि नहीं दूँ, मैं जाऊँ कि नहीं जाऊँ। One was to Harry, the other was to her father. तो एक लेटर हैरी उसके भाई के लिए था और दूसरा लेटर उसके फादर के लिए था कि मैं जा रही हूँ। Ernest had been her favourite but she liked Harry too. उसका जो सबसे बड़ा भाई था अर्नेस्ट, वो उसका फेवरेट था जिसकी डेथ हो चुकी थी, लेकिन हैरी भी, हैरी को भी वो बहुत पसंद करती थी अपने भाई को। Her father was becoming old lately, she noticed. He would miss her. वो सोच रही कि मेरे फादर भी अब बहुत बूढ़े हो रहे हैं, नोटिस कर रही कि मेरे फादर भी अब बूढ़े हो रहे हैं और जब मैं चली जाऊंगी तो वो मुझे बहुत मिस करेंगे, याद करेंगे। Sometimes he could be very nice. Not long before, when she had been laid up for a day, he had read her out a ghost story and made a toast for her at the fire. फिर वो याद करती है मेरे फादर इतने बुरे भी नहीं हैं, मेरी माँ की डेथ के बाद एक बार जब मैं लेड अप हुई थी यानी मेरी तबीयत ख़राब हुई थी तो मेरे फादर ने आ, मेरी मेरे लिए बहुत अच्छा किया था। मेरे लिए उसने एक स्टोरी रीड करी, घोस्ट स्टोरी, एक स्टोरी रीड करी ताकि मैं एंटरटेन हूँ तबीयत ख़राब में। और फायर में यानी कि आग जला के उन्होंने मेरे लिए एक ब्रेड टोस्ट भी बनाया था। तो वो सोचती है इतने बुरे तो नहीं है मेरे फादर। अब उसको सबसे ख़राब जो उसके फादर थे वो भी उसको अच्छे लगने लग गए सडनली कि यार इतने बुरे भी नहीं है वो। Another day when their mother was alive, they had all gone for a picnic to the Hill of Howth. She remembered her father putting on her mother's bonnet to make the children laugh. फिर अनदर, फिर वो दूसरा इंसिडेंट याद करती कि तब की बात भी तो है जब मेरी मदर ज़िंदा थी, तब मेरे फादर कितने अच्छे थे। हम सब लोग पिकनिक पे गए थे हिल ऑफ हाउथ नाम की इस जगह पे, और वहाँ पर मेरे फादर ने मेरी मदर का जो बॉनेट है यानी इस तरीके की जो कैप होती है वो पहन ली थी, और हम सब बच्चों को, भाई बहनों को, सबको फ़नी एक्टिविटीज़ करके इस तरीके से एक्शंस करके हंसा रहे थे। तो इतने बुरे तो नहीं है मेरे फादर। तो ये सब अपने फादर की अच्छी चीज़ें अब उसको याद आने लग गई, क्योंकि शायद अब वो कंफ्यूज है कि मैं फ्रैंक के साथ भागूं कि नहीं।
Her time was running out, but she continued to sit by the window, leaning her head against the window curtain, inhaling the odor of dusty cretonne. अब उसका समय बीतता जा रहा था, रात का समय आ रहा था, उसको तो रात की बोट पकड़नी थी फ्रैंक के साथ भागने के लिए, लेकिन फिर भी वो वहीं पे विंडो पे अपना सर इस तरीके से कर्टन्स पे रख के बैठी रही और कर्टन्स में से जो धूल की क्रेटॉन की स्मेल आ रही थी वो पूरी सूंघती रही, उसके नाक में जाती रही, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि वो बहुत डीप थॉट्स में डूबी हुई थी। Down far in the avenue she could hear a street organ playing. She knew the air. और फार इन द एवेन्यू, आगे सड़क पे इस तरीके से कोई ये बजा रहा था, ऑर्गन बजा रहा था और उसको उस लिखा हुआ है कि she knew the air, यानी उसको ये ऑर्गन की आवाज़ जो है बहुत अच्छे से याद है क्योंकि ये उसी ऑर्गन की आवाज़ थी जिस रात को इसकी मदर की डेथ हुई थी। उस रात को भी ये ऑर्गन प्लेयर इस तरीके का म्यूज़िक बजा रहा था, तो उसको ये ऑर्गन की आवाज़ बहुत अच्छे से याद है कि ये वही ऑर्गन है जिस जो मेरी मदर की डेथ की रात को भी कोई बजा रहा था, एवेन्यू यानी सड़क के किनारे। Strange that it should come that very night to remind her of the promise to her mother, her promise to keep the home together as long as she could. तो उसको अपनी माँ की रात की डेथ वो याद आ रही थी इस गाने को सुन के, और उसी डेथ रात में उसको वो प्रॉमिस भी याद आ रहा था जो इसने अपनी मॉम से किया था कि मैं उनकी डेथ के बाद घर को टुगेदर जोड़े रखूँगी जब तक मैं रख सकती हूँ। तो उसको लग रहा था कि मैं चली जाऊँगी तो मेरा माँ का मे, मेरा माँ से किया हुआ प्रॉमिस भी टूट जाएगा। She remembered the last night of her mother's illness. She was again in the closed dark room at the other side of the hall, and outside she heard a melancholy air of Italy. उसको वो अब रात याद आ रही थी जिस रात को उसकी मदर की डेथ हुई थी, बीमारी की वजह से उनकी डेथ हो गई थी, और उसको याद है कि मैं एक बड़े से अंधेरे रूम में, डार्क रूम में, क्लोज डार्क रूम में मैं हॉल के उस तरफ बैठी हुई थी और बाहर से मुझे यही ऑर्गन की, गाने बजाने की इटली में इस तरीके से आवाज़ आ रही थी मुझे। The organ player had been ordered to go away and given six pence. Organ player को मेरे फादर ने ऑर्डर किया कि जाओ यहाँ से, ये रखो सिक्स पेंस, पैसे रखो और जाओ, क्योंकि उसकी मदर की तबीयत ख़राब थी और वो शायद उनको डिस्टर्ब कर रहा था बजा के। She remembered her father strutting back into the sick room saying, damned Italians coming over here. Strutting का मतलब to walk in an arrogant way. तो उसके फादर ने इस इटली के ऑर्गन प्लेयर को पैसे दिए कि जाओ यहाँ से, और वो अकड़ते हुए बिल्कुल एरोगेंट तरीके से उस सिक रूम में एंटर हुए जहाँ उसकी मदर थी और बोलते हैं बेवकूफ़ इटलियंस, इटालियंस बेफालतू में आ जाते हैं और बार बार इधर आके गाना बजाना कर रहे हैं, पैसे दे रहे हैं तभी भी नहीं जा रहे हैं। तो वो सारे सिचुएशंस उसकी मदर की डेथ की रात की उसको याद आ रही थी।
As she mused, the pitiful vision of her mother's life laid its spell on the very quick of her being, that life of commonplace sacrifices closing in final craziness. अब म्यूज्ड का मतलब क्या होता है? टू थिंक डीपली, जब आप बहुत गहरी सोच में होते हो। तो जब वहाँ बैठी थी वो इतनी गहरी सोच में थी, उसको अपनी माँ का वो दर्दनाक, दयनीय, पिटीफुल यानी दया आने वाला वो पूरा नज़ारा उसके आंखों के सामने फ्लैशबैक की तरह आ रहा था कि कैसे उसकी माँ ने पूरी लाइफ उसके फादर की नौकरी चाकरी करी, कितने सैक्रिफाइस करे, उसके फादर उसकी मॉम को मारते थे, काम कराते थे, और कैसे इस परिवार की के लिए करते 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 मेरी मदर मर गई लास्ट में, और इन फाइनल क्रेजीनेस, और लास्ट में तो वो क्रेजी हो गई यानी पागल हो गई मेरी मदर और डेथ हो गई। She trembled as she heard again her mother's voice saying constantly with foolish insistence, Derevon Seron, Derevon Seron. Trembled का मतलब टू शेक, कांपना। उसको बार बार अपनी माँ के वो आखिरी वर्ड्स याद आ रहे थे कि कैसे उसकी माँ डेथ के टाइम ये आखिरी वर्ड्स बोल रही थी और वो कांप रही थी उस वक्त अपनी माँ की आवाज़ सुन के। और उसकी माँ क्या कह रही थी? डेरेवॉन सेरॉन, जिसका मतलब होता है the end of pleasure is pain, यानी पूरी ज़िंदगी आपने प्लेजर लिया, सुख लिया और उसका आखिरी अंत पेन है, तकलीफ़ ही है। तो ये सब चीज़ें सुन के उस वक्त वो कांप रही थी क्योंकि वो छोटी बच्ची थी जब उसकी माँ की डेथ हुई थी। तो ये सारी चीज़ें उस वक्त विंडो पे बैठ के उसके दिमाग में घूम रही हैं, उसको याद आ रही है, उसको समझ नहीं आ रहा कि मैं भागूं अपनी माँ का प्रॉमिस तोड़ के कि अपनी माँ का प्रॉमिस रखूँ यहीं रुकूँ या फ्रैंक के साथ चली जाऊँ अपनी ज़िंदगी संवारने। She stood up in a sudden impulse of terror. Escape. She must escape. Frank would save her. He would give her life, perhaps love too. But she wanted to live. Why should she be unhappy? फिर ये सब सोचते सोचते वो सडनली एकदम उठ गई जिस विंडो पे बैठी हुई थी, और एकदम से इम्पल्स ऑफ टेरर यानी डर आ गया उसके दिमाग में, और उसने बोला एस्केप, यानी मुझे भागना पड़ेगा यहाँ से, क्योंकि उसको लग रहा था मैं वैसी मौत नहीं मरना चाहती जैसे मेरी माँ ने मरी। तो उसने सोचा नहीं, एस्केप एस्केप, बार बार वो कह रही थी कि मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। फ्रैंक ही वो इंसान है जो उसको इस गंदी लाइफ से उसको सेव करेगा, वो उसको प्यार भी करेगा। But she wanted to live, और वो सोचती कि मेरे, मेरे को भी जीना है, मेरा भी जीने का हक है, मैं क्यों ज़िंदगी भर इस तरीके से नाखुश होके जीऊँ। She had a right to happiness, और मुझे भी हक है खुशी मिलने का। Frank would take her in his arms, fold her in his arms, he would save her. और वो सोचती है कि फ्रैंक मुझे अपनी बाहों में ले लेगा, मुझे लव करेगा, और वही है जो उसको सेव करेगा इस गंदी लाइफ से। तो ये सारी चीज़ें वो सोचती है और उठ जाती है कि मैं तो अब जा रही हूँ फ्रैंक के साथ भागने।
She stood among the swaying crowd in the station at the north wall. और फाइनली वो फ्रैंक के साथ उस बोट स्टेशन पे रात को आ जाती है जहाँ पे सारी बोट्स थी वहाँ से निकलने के लिए। तो वो वहाँ पे बहुत स्वेइंग क्राउड यानी बिल्कुल बहता हुआ क्राउड था, भीड़ के साथ आप इधर उधर जा रहे थे, इतनी भीड़ थी वहाँ पे। तो फाइनली वो बोट स्टेशन पे आ गई जो कि नॉर्थ वॉल नाम की जगह पर थी। He held her hand and she knew that he was speaking to her, saying something about the passage over and over again. तो जब वो चली गई, वो चली तो गई, वो बिल्कुल सुन्न थी, बिल्कुल नम थी, उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। उसको ये समझ आ रहा था कि फ्रैंक ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ है और उससे कुछ बातें कर रहा है, उसको रास्ता जो अभी आगे सी रूट आने वाला है उसके बारे में बहुत सी चीज़ें बता रहा है, पर उसको शायद कुछ समझ नहीं आ रही उसकी बातें। The station was full of soldiers with brown baggages. जो पूरा स्टेशन था वहाँ पूरे सोल्जर्स थे और सबके हाथ में ब्राउन बैगेजेस थे, बहुत भीड़ थी स्टेशन पे। Through the white doors of the sheds, she caught a glimpse of the black mass of the boat, lying in beside the quay wall with illuminated portholes. अब आप बोलोगे कि ये वर्ड क्वे है, बट क्वे नहीं, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है की। इसका मीनिंग होता है a platform alongside the water for loading and unloading ships. पानी के पास ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो आप एरिया देख रहे हो, ये इसको की बोलते हैं। शिप्स जो भी सामान लेकर आती हैं दूसरी कंट्रीज से, वो सामान पूरा इस पर अनलोड किया जाता है और यहीं से पूरा सामान लोड करके शिप्स दूसरी कंट्रीज में एक्सपोर्ट करने के लिए भी जाती है। तो इस एरिया को हम कहते हैं की। ओके, इल्यूमिनेटेड का मतलब क्या होता है? लाइट अप, ब्राइटन, कोई ऐसी चीज़ जिसमें से बहुत रोशनी निकल रही है, बहुत ब्राइट चीज़। मेज का मतलब होता है कंफ्यूजन, आप कंफ्यूज हो। ओके, और पोर्ट होल्स, पोर्ट होल्स क्या होते हैं? ये जो इस तरीके के होल्स होते हैं जहाँ से आप देख सकते हो कि सारी शिप्स खड़ी हुई हैं, तो इनको हम पोर्ट होल्स कहते हैं। तो अब फाइनली वो उस बोट स्टेशन पे आ गई है जहाँ बहुत भीड़ है और वहाँ पे बड़े-बड़े दरवाजे हैं, और जिससे वो क्या देख सकती है कि लाइन से बहुत सारी ब्लैक कलर की बोट्स वहाँ पे हैं, वहाँ से निकलने की तैयारी में है। और वो सब बोट्स कहाँ हैं? की वॉल के पास में, यानी इस तरीके से यहाँ पे सब लाइन से बोट्स लगी हुई हैं की से अटैच होके। और जितने भी पोर्ट होल्स वो देख रही वो इल्यूमिनेटेड है, लाइटेड है, यानी कि दरवाजे ऑलमोस्ट खुलने पर हैं और लोग अंदर जाने के लिए रेडी थे। She answered nothing. अब फ्रैंक उससे इतनी बातें कर रहा था बट उसका कोई जवाब दे ही नहीं रही थी वो। She felt her cheek pale and cold and out of maze of distress she prayed to God to direct her, to show her what was her duty.
कंफ्यूज थी वो बहुत, उसके जो गाल थे वो पीले पड़ गए, वो ठंडी पड़ गई। उसको मेज ऑफ डिस्ट्रेस यानी बहुत टेंशन, कंफ्यूजन हो गया। और इस बीच में वो भगवान से प्रेयर करती है कि भगवान मुझे रास्ता दिखाओ, मुझे जो कि मेरी, मेरी क्या सही ड्यूटी है, मुझे उसका एहसास दिलाओ, मैं जाऊं कि नहीं जाऊं। The boat blew a mournful, long mournful whistle into the mist. Finally जिस बोट में वो जाने वाले थे उसमें से बड़ी विसल यानी एक सीटी की आवाज़ आई कि चलो क्राउड अब अंदर जाने के लिए रेडी है। पूरा मिस्ट था वहाँ पे, धुंध थी, धुंधला था, और उस बीच में से उसको बोट की आवाज़ आती है, सायरन आता है कि चलो सारे पैसेंजर बैठो बोट में। If she went tomorrow she would be on the sea with Frank steaming toward Buenos Aires. Their passage had been booked. वो सोचती है कि अगर अभी मैं जाती हूँ तो कल के दिन पर मैं समुद्र के बीचों बीच फ्रैंक के साथ रहूँगी और किस तरफ जा रही होंगी मैं, ब्यूनोस एरीज यानी अर्जेंटीना के कैपिटल की तरफ जा रही होंगी मैं फ्रैंक के साथ। उनका पैसेज बुक हो चुका था, यानी जो उनकी रास्ता था, जो उनकी टिकट विकेट थी दोनों की बुकड थी। Could she still draw back after all he had done for her? तो अपने आप से सवाल पूछती है कि क्या मैं अब भी ड्रॉ बैक कर सकती हूँ, क्या मैं नहीं जाऊँ, इस लड़के ने मेरे लिए इतना किया है, मैं कैसे इसको मना करूँ, क्या मैं अब भी अपने पैर वापस ले सकती हूँ पीछे। Her distress awoke a nausea in her body and she kept moving her lips in silent fervent prayer. Fervent का मतलब फुल ऑफ डेडिकेशन, जब आप कोई चीज़ फुल डेडिकेशन से ध्यान लगा के कर रहे होते हो। उसका डिस्ट्रेस, उसकी टेंशन इतनी बढ़ गई कि उसको नोजिया होने लगा, घबराहट, उल्टी जैसा फील होने लगा उसको, और पागलों की तरह डेडिकेशन में आंख बंद करके वो कंटिन्यूसली प्रेयर अपनी करी थी, उसके लिप्स ऐसे ऐसे चल रहे थे, बस वो प्रेयर कर रही थी गॉड से कि मुझे सही रास्ता दिखाओ, मैं कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे इस वक्त बस। A bell clanged upon her heart. She felt him seize her hand. Come. ऐसा लगा कि उसके दिल में बहुत ज़ोर से घंटी बजी है। क्लैंग मतलब टू रिंग, बहुत ज़ोर से घंटी बजी है। जैसे ही फ्रैंक ने उसको उसका हाथ पकड़ा, सीज हर हैंड यानी होल्ड हर हैंड, और फ्रैंक ने उसको बोला कम, चलो, क्योंकि सायरन बज गया है बोट का। All the seas of the world tumbled about her heart. He was drawing her into them. He would drown her. ऐसा लगा eveline को कि दुनिया के सारे समुद्र रोल होते हुए, टम्बल होते हुए उसके ऊपर आ गए हैं और फ्रैंक उसको उसमें ड्राउन यानी डुबा देगा। अजीब अजीब ख्याल आ रहे थे उसको।
She gripped with both hands at the iron railings. अब जहाँ पे वो खड़े थे वहाँ पे लोहे के सरिये ऐसे बार्स थे। उसने अपने दोनों हाथ ज़ोर से आयरन रेलिंग पे पकड़ लिए, ज़ोर से। फ्रैंक उसको बुला रहा है लेकिन वो ना सुन रही ना बोल रही ना आ रही, बस सुन के पकड़ी हुई है कि मतलब उसको नहीं जाना। वो बोलता है कम, वो बोलती है no no no, it was impossible. मतलब वो सोचती है मेरे लिए इम्पॉसिबल है, मैं नहीं जा पाऊंगी। Her hands clutched iron in frenzy. Frenzy यानी मैडनेस, पागलपन। उसके हाथों ने उन आयरन रेलिंग्स को पागलों की तरह बिल्कुल ऐसे पकड़ रखा था, वो छोड़ने के लिए रेडी ही नहीं थी। Amid the seas she sent a cry of anguish, Eveline, Evie. और समुद्र के बीचों बीच वहाँ पे सब वो लोग, सामने समुद्र था उसके बीच वो खड़े थे। एंग्विश यानी पेन में, तकलीफ में, बार बार फ्रैंक उसको कह रहे हैं eveline, एवी, चलो क्या हो गया यार, क्यों नहीं चल रही हो। उसको बार बार बोलने की कोशिश कर रहा था। He rushed beyond the barrier and called to her to follow. अब बोट जाने पर है तो वो जल्दी से बैरियर कूद के बोट में बैठ गया क्योंकि बोट जाने पर है, और वो उसको बोलता है eveline आओ, क्योंकि वो बोट में बैठ गया, वो थोड़ी आ रहेगा, वो तो गया। तो वो बोलता है कि आओ फॉलो करो मुझे, मेरे पीछे आओ, बैठो बोट में। He was shouted at to go on but he still called to her. Boat के जितने भी वहाँ पे सहकारी कर्मचारी थे सबने चिल्लाया उसको कि जाओ आप बोट में जाके बैठो, वो नहीं आ रही, आप जाके बैठो। लेकिन वहाँ बैठकर भी वो सिर्फ यही शाउट कर रहा था कि eveline आओ, eveline आओ। She set her white face to him, passive like a helpless animal. Passive का मतलब क्या होता है? Accepting the situation without any response, कि जो सिचुएशन चल रही है आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हो और उसके ऊपर आप कोई रिस्पॉन्स, कोई रिएक्शन नहीं दे रहे, ना अच्छा ना बुरा। आप एक हेल्पलेस एनिमल, बेसहारे, बेसहारा उस जानवर की तरह खड़े रहते हो जो गूंगा है, जो कुछ बोल नहीं सकता। तो कुछ सिचुएशन eveline की भी उस तरीके से थी कि वो बस इस तरीके से ऐसे देख रही थी और अपना उसका फेस पूरा वाइट हो चुका था। वाइट फेस तब यानी जब आप किसी को जानते ही नहीं हो, you don't know the particular person. तो वो इस तरीके से उसको देख रही थी कि जैसे वो उसको जानती ही नहीं है और जो हो रहा था वो होने दे रही थी, बस चुप खड़ी थी एक हेल्पलेस एनिमल की तरह। Her eyes gave him no sign of love or farewell or recognition. और जब फ्रैंक ने उसकी आंखों में देखा तो उसको eveline की आंखों में अपने लिए नो लव, कोई प्यार नहीं दिखा, कोई फेयरवेल, यानी उसकी आंखों में देख के ऐसा भी नहीं लगा कि वो उसको फेयरवेल यानी विदाई दे रही है कि बाय बाय कर रही है, कुछ भी नहीं। इनफैक्ट नो रिकग्निशन। उसके चेहरे को देख के ऐसा लगा फ्रैंक को कि ये मुझे ऐसे दिख रही जैसे कि वो मुझे रिकग्नाइज ही नहीं करती, पहचानती भी नहीं है। और यहाँ पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है, फ्रैंक चला जाता है, eveline वहीं रहती है अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ जो उसकी माँ मरते वक्त उसको दे गई थी।
और शायद इस वजह से भी कि कहीं ना कहीं उसके फादर ने उसको कहा था कि सेलर्स पे विश्वास मत करना, तो वो माइंड में भी शायद, वो बात भी शायद उसके माइंड में हो। ओके, तो एंड में eveline नहीं जाती है। And here we come to the end of the session. I hope आपको ये स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, जो वहाँ ना मिले मिले तो गूगल पे जाइए, हमारी वेबसाइट का नाम डालिए which is Magnet Brains dot com. जैसे ही वेबसाइट का डालेंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। फॉर एग्जाम्पल आपको क्लास 12th की वीडियोस दिखनी तो इन सब में से क्लास 12th को क्लिक करिए, इस तरीके से आपके सामने मेरा पेज आएगा। यहाँ पे आपको kaleidoscope का ऑप्शन दिया होगा, क्लास 12th kaleidoscope, इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। जब आप क्लिक करेंगे तो kaleidoscope की सारी लिस्ट ऑफ वीडियोस जो मैंने अब तक शूट करी वो आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जांपल आपने इस पर क्लिक किया किसी वीडियो पे, मेरी वीडियो आपके सामने इस तरीके से प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहे हैं। तब तक के लिए bye bye and take care.